देखिए, Chirag Paswan को लेकर बड़ी खबर सामने आ रही है। Chirag Paswan को मुख्यमंत्री बनाने के लिए अब NDA के तरफ से आवाज उठ रहा है। क्या बिहार के मुख्यमंत्री Chirag Paswan को होना चाहिए? Chirag Paswan युवा हैं और बिहार के भविष्य हैं, ऐसा हम नहीं बल्कि Chirag Paswan के चाचा के पार्टी के एमपी वीना देवी जो वैशाली से सांसद हैं, उन्होंने कहा कि Chirag Paswan को बिहार का मुख्यमंत्री होना चाहिए, युवा नेता हैं और बिहार के भविष्य हैं। देखिए, दिल्ली में मीडिया से बात करते हुए वैशाली की सांसद वीना देवी ने कहा कि Chirag Paswan को बिहार का मुख्यमंत्री बनना चाहिए, बिहार का मुख्यमंत्री होना चाहिए, युवा है और बिहार का भविष्य है Chirag Paswan। बड़ी खबर इस वक्त की जो आ रही है, आज Nitish Kumar अपना इस्तीफा राज्य भवन में, अ, सौंपे हैं और उसके बाद अब Nitish Kumar शपथ लेने वाले हैं। लेकिन इधर Chirag Paswan को लेकर जो बात सामने आ रहा था कि क्या Chirag Paswan नाराज हैं Nitish Kumar के NDA में आने से, तो कहीं ना कहीं एक सवाल उठ रहा था कि Chirag Paswan को उप मुख्यमंत्री बना देना चाहिए। लेकिन अब Chirag Paswan को मुख्यमंत्री बनाने का बात सामने आया है। सोशल मीडिया पर ये जो बयान है खूब वायरल हो रहा है, जिसमें मीना देवी जो सांसद है, सॉरी वीना देवी जो सांसद है वैशाली से, उन्होंने कहा है। इसके बाद से अब बिहार की सियासत में जो उथल-पुथल मचा हुआ है, कहा जा रहा है कि NDA में Chirag Paswan नाराज चल रहे हैं, क्योंकि Chirag Paswan शुरू से ही Nitish Kumar के नीति का विरोध करते हैं और Nitish Kumar के NDA में जब आने की बात सामने आई तो Chirag Paswan से भी पूछा गया कि Nitish Kumar का स्वागत कीजिएगा, तो उन्होंने साफ तौर पर बात को घुमाते हुए कहा कि Nitish Kumar के नीति का विरोध हम किए थे शुरू में भी, अभी भी करते हैं और भविष्य में भी करेंगे अगर Nitish Kumar का वही नीति रहा तो। फिलहाल Chirag Paswan NDA के हिस्सा हैं, लेकिन कहीं ना कहीं Chirag Paswan नाराज हैं, बीजेपी मनाने की कोशिश कर रही है, तभी तो Chirag Paswan, अ, दिल्ली से जेपी नड्डा के साथ पटना पहुंच रहे हैं। बड़ी खबर इस वक्त की आपको दे रहे हैं। देखिए, अ, बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के साथ Chirag Paswan बिहार पटना लौट रहे हैं। आज Nitish Kumar का शपथ ग्रहण है, नौवीं बार बिहार के मुख्यमंत्री का शपथ लेंगे Nitish Kumar. और Chirag Paswan की चर्चा भी उतनी ही तेज हो रही है, क्योंकि Chirag Paswan जो Nitish Kumar से हमेशा खफा रहते हैं, उनके नीति का विरोध करते हैं, कहीं ना कहीं NDA में भी Chirag Paswan की नाराजगी देखी जा रही है।
और Chirag Paswan लगातार बिहार में Nitish Kumar के खिलाफ मोर्चा खोले थे, लेकिन अब Nitish Kumar NDA के हिस्सा हैं। Chirag Paswan के लिए वीना देवी जो कि वैशाली की सांसद है, उन्होंने कहा कि युवा नेता हैं Chirag Paswan, भविष्य हैं बिहार के, उन्हें मुख्यमंत्री होना चाहिए। आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में अपनी राय दीजिएगा। Bihar Ek Soch आप देख रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद।